सरकाघाट क्षेत्र के तहत भांबला चौक पर स्थानीय व्यापार मंडल और लोगों ने एक सार्वजनिक शौचालय बनाने की मांग की है। भांबला चौक से मंडी, बिलासपुर और हमीरपुर के लोगों का एक दूसरे ज़िले में आना जाना रहता है। ऐसे में भांबला चौक पर कोई भी सार्वजनिक शौचालय न होने के चलते लोगों को दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। सबसे ज़्यादा परेशानी बुज़ुर्गों और महिलाओं को उठानी पड़ती है। इससे दर्जनों दुकानदारों और ऑटोमोबाइल आदि का काम करने वाले लोगों को भी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। इस स्थान पर कई छोटी छोटी औद्योगिक इकाइयाँ भी हैं, जिसके चलते यहाँ पर सार्वजनिक शौचालय का होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन सालों बाद भी यहाँ कोई शौचालय नहीं है। ऐसे में यहाँ के लोगों में सरकार के खिलाफ भारी रोष है। इसके साथ यहाँ बसें भी रुकती हैं। सरकाघाट, मंडी, मनाली, घुमारवीं, शिमला व चंडीगढ़ के लिए यहाँ कुछ देर रुकने के बाद ही बसें आगे जाती हैं। लेकिन शौचालय न होने के कारण यात्रियों को भी भारी परेशानी होती है। व्यापार मंडल भांबला चौक प्रधान करतार सिंह ठाकुर, सचिव अभिषेक ने मांग उठाई है कि यहाँ पर लोगों की दिक्कतों को देखते हुए सुलभ शौचालय का निर्माण किया जाना चाहिए। पीएलटीवी के लिए सरकाघाट से चमन ठाकुर की रिपोर्ट।